मैं आपको यह भी सुचित करना चाहूंगा सरकार एक हाई लेभूल कमिटी गठन करने जा रही है जो इस वार प्रकरण में एंटिय की समंद में मैंने पहले भी कहा हैं एंटिय की समंद में कई विशे समने लाया हैं एंटिय की स्ट्रक्चर एंटिय की फंक्शनिंग एक्जामिनेशन प्रोशेस ट्रांस्परेंशी और डाटा सिकूरिटी प्रोटोकल को और इंप्रूब करने के लिए उस उच्चास्तेरिया कमिटी से रेकॉमेडेशन अपिकीत रहेगी हम जीरो एरोर की परिक्ष्या की लिए प्रतिबद्दा है हमारी सरकार ने दो हजार चोविस में पहली बार पब्लिक एक्जामिनेशन प्रिवेंशन अफ उनफियर मीन्स आट को भी लाया है विद्यार्ति हमारी देश की भविश्य है मैं सभी से अन्रोद करता हूँ इस संबेदन सी लिशू पे किसी भी तरह की अफवाब भेलाने का कोशिश ना किया जाए या सारे चीजों को राजनितिक दिरिश्चे से देखा ना जाए मित्रों फिरंतर में मैं आपकी स्वयोग चाहता हूँ देश की इलाकों विद्यार क्योंकि जो ग्रामीन गरीब मेदा भी विद्यार थी नीट की परिख्या में अच्छे नंबर के साथ अच्छे रैंक में खड़े हैं आइसोलेटर घटना के लिए उनकी क्यारियर को होस्टेज में ना रखा जाये मैं फिर अस्वस्त करताऊं सरकार की भी गुनेगार को की भी शुधार के लिए हम त्यार हें कि भी गुनेगार से हम छोड़ेंगे नहीं कडि से कडि औरひ कारवाई होगी कारवाई के लिए सारे पुक्ता प्रमान तथ्य एक लीगाल लॉजी का लेंड की एक वारियता रहती है आवशक्ता रहती है इस पे सरकार गंभीरता से सारा विश्यों को लिया है मैं आप सभी का सब्सक्राइब काम ना करता हूं आप अपना नाम और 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 ओऔशन प्लताइण से लिगे औरतकुछ को ळाता हूं Sir Ritika from the Indian Express, आपने का एक हाई लेवल कमिटी बनाई गई है, can you tell us about the composition of the committee? And my second question, sir, कि आपने कल UGC नेट इस सफिशिशन पे चैंसल गया कि शायद उस एक्जाम की इंटेगरिटी कंपरमाईज हो गई हो. The initial, or rather the preliminary inquiry of Bihar Police shows that one candidate has confessed कि मुझे एक रात पहले पेपर मिला, मैंने सॉल्ट किया और जवाब रटे गए. So would you just, based on that suspicion or indication, also want, you know, cancel UGC, sorry, NEET, UG. प्रस्णा आपने रखे हैं, एक तो मैं आपको अस्वस्त करता हूँ, समाज जिवन के आज की दिनों में भारत की जो विश्वशिनियता बनी है, उसको बरकरा रखने के लिए, समाज जिवन के experts को involve करते हुए, technocrats, scientists, education administrators, academicians, psychologists, इस सभी प्रकार की background की लोगों को एकठा करते हुए, एक सरकार effective committee बनाएगी, उनकी committee की recommendation से NTA को सुधारा जाएगा, नया रूप दिया जाएगा, जल्दी ही हम उस committee को notify करेंगे, आपने नेट UGC की बारे में कहा, कोई tentative नहीं था, कल मैं जब हमारी UGC chairman को ग्रिह विभाग की home ministry की I-4C agency जो विशेश करके cyber crime को tracking करने के लिए बनी है, उन्होंने तीन बजएग जानकारी थी, कि इस इस प्रकार की dark net में question आ गिया है, उस question को हमने NTA की जो original question सा उसके साथ टैली करवाया, जब हम सपष्टो होगे कि वो dark net में जो question है, वो UGC net की original question के साथ मिलता है, तद क्राइब हम लोगों ने निर्णे किया, इसके उपर एक उच्यस्तरी अनुसंदान उसीविय इंक्वारी हो, क्योंकि इन दिनों में टेलीग्राम पे ये news आयाता है, ये question आता है, टेलीग्राम की जो शरीत रहे, उसको एक उच्यस्तरीय अनुसंदान के बिना उसकी tracking करना आपने आप में एक चुनोती है, आप उसकी बारे में जानते हैं, हमने तत्किनात निल्ले क्या कि इस परिक्षिया कंपरमाईज हुई है, उसको स्थगित किया जाए, और जल्ली हमने उसी में भी कहा है कि जल्ली हम नया तीथी के साथ आएंगे परिक्षिया करने के लिए, जहां रहां नीट की सवाल है, नीट में मैं उसको कोई अच्छी बात नहीं मानता हूँ, लेकिन मैं फिर बिनमरता से कहना चाहूँगा, जो लाखो मेदावी विद्यार्थी बहुत मेहनत से उस परिक्षिया को उतिर्न हुए हैं, उनकी भी हित्तों को हमें ध्यान देना है, जैसे मैंने कहां, मैंने प्रार्मिक शुचना में कहां कि पटना पुलिस की काम सरहनिय है, एक आइसोलेटेट घटना को उन्होंने राउंड अप कर पाया है,